Hello friends, welcome to my channel Rani foods and vlogs में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Aaj Ham banaenge बच्चों की बेहद पसंद मैक्रोनी की recipe. बच्चों को macaroni pasta वगैरह मिल जाए तो बहुत खुश हो जाते हैं। तो वही recipe आज मैं लेकर आई हूँ और बिल्कुल क्रीमी सी हमारी इसकी सॉस होगी और बहुत ही चीज़ी बनकर तैयार होगा। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए लेते हैं हम एक पतीला और इसमें डालेंगे पानी। ये गर्म पानी है और इसमें हम उबालेंगे अपने पास्ता। तो ये मैंने एक कटोरी पास्ता लिया है। ये वज़न में 200 ग्राम के आसपास होगा। तो ये लिया है मैंने मैक्रोनी। आप चाहें तो पेने पास्ता या और भी कई तरह के पास्ता आते हैं, आप कोई भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा oil, इससे ये हमारे जो है पास्ता आपस में चिपकेंगे नहीं और अच्छी तरह से बॉईल हो जाएंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये फीके फीके ना रहें। अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम इनको अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। देखिए हमारा पास्ता बिल्कुल अच्छी तरह से उबलने शुरू हो गया है, पानी में अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अभी हमारे पास्ता थोड़े से कच्चे हैं मैक्रोनी, तो इसको थोड़ी सी देर हम और पकाएंगे। ये बिल्कुल थोड़े से वाइट वाइट से हो जाएंगे, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा इनका, तो हमारे पास्ता बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। तो ये देख लीजिए, चेक कर लेते हैं, हल्का हल्का सा कलर इनका चेंज होने लगा है। चाकू से या फोक से एक बार इस तरह से करके देख लेते हैं हम, आसानी से हमारा टूट रहा है। इसका मतलब हमारा पास्ता जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम कर देंगे गैस को बंद और एक लेंगे छलनी, पतीले के ऊपर इस तरह से रख लेंगे और इसको सारे पास्ता को हम इसमें छान लेंगे ताकि पानी की हीटिंग से जो है ये ज़्यादा उबल ना जाए, इसीलिए। और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी भी डाल देंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए और ज़्यादा ओवर कुक ना हो ये। तो अब हम लेंगे एक छोटा सा पैन और गैस कर देते हैं ऑन। और इसमें डालेंगे हम कुकिंग oil, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, हमें इसमें सब्जियां सौटे करनी है। तो ये गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे लहसुन क्रश किया हुआ, उसको अच्छी तरह से हम भून लेते हैं। इसके भुनते ही हम इसमें डालेंगे ये एक pyaaz मैंने थोड़ा सा चौरस टुकड़ों में काट ली है, शिमला मिर्च भी, और ये tamatar लिया है मैंने इस तरह से, उसका बीज का बीज निकाल के ये गुदा गुदा मैंने उसका ले लिया है। अगर आपके पास लाल शिमला मिर्च है तो आप वो ले सकते हैं या अपनी पसंद की और भी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। Tamatar मैंने थोड़ा सा कलर के लिए लिया है बस, और कुछ नहीं। आप चाहें तो शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं इसमें, लाल वाली हो तो आपके पास और पीली वाली। थोड़ा कलरफुल सा हमारा पास्ता बनकर तैयार होगा।
और इसी में मैं डाल दूँगी थोड़े से फ्रोज़न corn लिए हैं मैंने। अगर आपके पास फ्रेश corn है तो आप जब हम मैक्रोनी उबालते हैं या पास्ता उबालते हैं तो उसी वक्त आप इसको डाल दीजिए, ताकि पास्ता के साथ वो अच्छी तरह से पक जाए, कच्चा ना रहे। लेकिन ये फ्रोज़न है, इसीलिए मैं इस स्टेज पर डाल रही हूँ। और इन सबको हम अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा chilii flakes और oregano herbs. हल्का सा हम इसमें डालेंगे नमक। हम थोड़ा थोड़ा करके सभी चीज़ों में नमक डलेगा तो इसलिए ध्यान से डालें। तो थोड़ा इसमें डाला है, थोड़ा सा हम सॉस में डालेंगे और जो सॉस हम इसमें मिलाएँगे तो उसमें भी सौ नमक होगा तो इसलिए नमक ध्यान से डालें और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको हम सौटे कर लेते हैं हाई फ्लेम पर। सब्जियों को हमें सॉफ्ट नहीं करना है बिल्कुल भी। तो देखिए सब्जियाँ हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से हो गई हैं। अब हम गैस कर देते हैं बंद और इसको उतार लेते हैं गैस से। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, पैन, जो भी आपको लेना है। तो इसमें बनाएँगे हम वाइट सॉस। तो गैस को कर देते हैं ऑन और इसमें डालेंगे हम बटर। थोड़ी सी बटरी हमारी सॉस बनकर तैयार होगी, बहुत टेस्टी लगती है। तो इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच तेल। इससे हमारा बटर जो है वो थोड़ा सा जलेगा नहीं, बस इतना। तीन चम्मच मैंने बटर लिया है तो उसी हिसाब से हम इसमें तीन चम्मच maida डालेंगे और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है बिल्कुल भी और धीमी आंच पर हम इसको मैदे को बिल्कुल भून लेंगे अच्छी तरह से। इसका कच्चापन बिल्कुल अच्छी तरह से पूरा चला जाए। जब हमारा maida भुन जाएगा तो इसमें से अलग सी भीनी भीनी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी और जो maida और हमारा बटर है वो बिल्कुल अलग अलग सा बबल से आ जाएँगे उसमें। तो समझिए हमारा maida बिल्कुल अच्छी तरह से भुन गया है। तो अभी देखिए इसमें अभी बबल आने शुरू होने शुरू हो गए हैं। तो अभी थोड़ी देर और हम इसको भून लेंगे। वाइट सॉस बनाते वक्त ज़्यादा जल्दबाजी ना करें, बिल्कुल धीमी आंच पर हमें इसको हल्के हल्के से भूनना है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो हमारा maida जो है वो जल जाएगा। तो देखिए हमारा जो बबल है बिल्कुल आने लगे हैं ऊपर, तो हमारा maida जो है बिल्कुल अच्छे तरह से भुन गया है। अब इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं है। तो अब हम लेंगे एक कप दूध, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इसको चलाते जाएंगे, छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो हमारी जो सॉस बनेगी वो लम्प्स पड़ जाएंगे उसमें। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। इसके लिए आप विस्कर भी ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आसान रहेगा चम्मच की बजाय। तो थोड़ा थोड़ा डालते जाएं और इस तरह से मिक्स करते जाएं साथ साथ, और हमारी बिल्कुल क्रीमी सी सॉस बनकर तैयार हो जाएगी।
तो चम्मच को छोड़ देते हैं, हम ले लेते हैं एक विस्कर और उससे अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। अगर आपके लम्स पड़ भी जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इस सॉस को छान लीजिए छलनी में से, तो लम्स जो है ऊपर रह जाएँगे और हमारी क्रीमी सॉस बनकर नीचे रेडी हो जाएगी। हमने अपनी सॉस को विस्कर से किया तो ये देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है, बिल्कुल सारे लम्स जो हैं ख़त्म हो गए हैं। तो इसको इस तरह से चलाते हुए हम इसको पकाते रहेंगे। ये हमारी सॉस जो है गाढ़ी हो गई है, ये देखिए इस तरह से, लेकिन अभी इसको दो मिनट और पकाना पड़ेगा, थोड़ी सी अभी इसमें कसर रहती है तो इसको थोड़ा सा और हम इसको पका लेते हैं। थोड़ा सा फ्लेवर के लिए मैं इसमें डालूँगी oregano herbs, साथ ही डालेंगे थोड़ी सी chilii flacks और हल्का सा नमक, और अच्छी तरह से इन सबको मिक्स कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम हर स्टेप पर थोड़ी-थोड़ी नमक डालेंगे, तो नमक ध्यान से डालें, हल्का हल्का सा ही इसमें टच करें, कम रह जाए तो आप इसको बाद में भी मिक्स कर सकते हैं। हमारे सॉस बनकर रेडी है। अब हम इसमें डालेंगे pizza pasta sauce डेढ़ चम्मच, बहुत ही अच्छा फ्लेवर और हमारी सॉस को एक प्यारा सा कलर मिल जाएगा। तो इसको अच्छी तरह से हम इसमें मिक्स कर देते हैं। सॉस में भी थोड़ा सा नमक और तीखापन होगा, तो इसीलिए नमक हमने पहले हल्का सा डाला है। तो देखिए क्रीम जो है हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी जो सौते की हुई सब्जियां थी वो सारी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इनको हम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी सी सॉस को पैन में डालकर सारी जो हमारा oil घी बटर वगैरह था वो सारा हम उतार लेते हैं सारी सब्जियों को, और इसी में डाल देंगे हमने बॉईल किए हुए पास्ता या मैक्रोनी, और इस तरह से सबको मिक्स कर देंगे इसमें। हमारी बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सी हमारी मैक्रोनी बनकर तैयार होगी और बच्चों को तो बहुत पसंद आती है ऐसी रेसिपीज़, उनको तो चाहे रोज़ बनाकर खिला दो बहुत खुश हो जाएंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी सी हमारी सॉस में लिपट गई है बिल्कुल मैक्रोनी, और क्या लाजवाब सी लग रही है। तो बस हमारी मैक्रोनी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और oregano herbs वगैरह डाल देंगे। तो हल्का सा नमक डाला है, थोड़ी सी chilii flacks और oregano herbs इसमें हम ऐड कर देंगे और हमारी क्रीमी क्रीमी सी मैक्रोनी बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगी। और सबसे फेवरेट बच्चों का हम डालेंगे इसमें ये मोज़रेला cheese.
बच्चों को तो बहुत पसंद आती हैं और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो cheese डालना तो बनता है। तो मैंने ये थोड़ा सा cheese इसमें ऐड किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो इसके बिना भी आप बना सकते हैं। सॉस से ही हमारा मैक्रोनी जो है बहुत अच्छा बन जाएगा। तो डाल देते हैं hara dhaniya और बिल्कुल रेडी हो गया है हमारा cheesy creamy pasta macaroni. और ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। I hope कि आपको मेरी ये creamy cheesy macaroni pasta recipe पसंद आई हो, होगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching, bye and take care.